समझी और उतावले पन में उठाए गए कदम अक्सर तकलीफ ही देते हैं जल्दी जागना हमेशा फायदे मंद होता है फिर चाहे वो अपनी मीद से हो, अहम से हो, वहम से हो या फिर सोय हुए जमीर से हो दोखा देती है, सरीफ चेहरों की चमक अक्सर, हर काच का टुकड़ा हीरा नहीं होता वक्त अच्छा हो तो गल्ती भी मजाक लगती है, वक्त बूरा हो तो मजाक भी गल्ती बन जाती है चेहरे की सुन्दर्त आँखों में उतरती है, और सोभाव की सुन्दर्त दिल में बनकी आपके जूते में पड़े कंकड आपको आगे बढ़ने से रोखते हैं गलती सुधारने का मौका तो उसी दिन से मुश्किल हो गया था जिस दिन हाथ में पेंसिल की जगह पेंथामा दिया गया था गजब की एकता देखी जमाने में जिन्दों को गिराने में और मुर्दों को उठाने में जहां गल्ती ना हो वहां जुको मत और जहां इज़्जत ना मिले वहां रुको मत जिन्दगी हमें हमेशा एक नया पाठ पढ़ाती है लेकिन हमें समझाने के लिए नहीं बलकि हमारी सोच बदलने के लिए जो अपना है वो कभी दूर चाहेगा ही नहीं जो दूर चला गया वो कभी अपना था ही नहीं माना मुस्किलों के आने से इंसान अकेला हो जाता है लेकिन मुस्किलों से जूज कर ही इंसान मजबूती से जीना सीख जाता है दुनिया चाहे आपको कितना भी हारा हुआ माने लेकिन आप कभी अपनी नजरू में हार मत मानना अगर आपके अंदर संतोस नहीं है तो दुनिया की कोई वी चीज आपको खुश नहीं कर सकती अगर खुद पर यकीन हो तो अंधेरे में भी राष्टे मिल जाते हैं यदि आप वही करते हैं जो आप हमेशा से करते आये हैं तो आपको वही मिलेगा जो हमेशा से मिलता आया है रिष्टे और पौधे दोनों एक जैसे होते हैं लगा कर भूल जाओ तो दोनों ही सुख जाते हैं जिन्दगी बहुत खुबसूरत भी है और डरावनी भी आप इसे कैसे जीते हैं यह आपकी काबिलियत पर निर्वर करता हैं अगर आप किसी की मदद करते हैं तो किसी को एहसान न जता हैं योकि एहसान जताने से इंसान की पूरी अच्छाई खत्म हो जाती है हमारी ये जिन्दगी उपर वाले का दिया हुआ उपहार है और उपहार को बहुत समाल कर रखना चाहिए गल्ती कबूल करने में और गुनाह छोड़ने में कभी तेर ना करें योकि सफर जितना लंबा होगा वो आपसी उतनी मुश्किल हो जाएगी जब तक आप अपने काम को पसंद नहीं करते आपको सफलता नहीं मिल सकती एक कड़वी बात हमेशा याद रखना वो लोग कभी आपके कीमत नहीं समझेंगे जिसके लिए आप हर समय हाजिर रहोगे वे लोग कभी सफल नहीं हो सकते जो परिडाम से ज़्यादा काम में आने वाली मुश्किलों के बारे में सोचते हैं ढूनों के अगर तो ही रास्ते मिलेंगे मंजीलों की फितरत है खुद चल कर नहीं आती सब्द भी भोजन की तरह है अगर खुद को अच्छा न लगे तो दूसरों को भी मत परूसिये किताबों से बढ़ा ग्यान कैरियर बनाता है और बीना किताबों के जो ग्यान सीखी जाती है वो जिन्दगी जीना सिखाती है सफलता मिलने में ज्यादा समय नहीं लगेगा अगर आप हर बार गिर कर दोबारा खड़े उठने में ज्यादा समय नहीं लगाएंगे